Dear students, welcome to my YouTube channel. Dear students, Mass Spectrometry में हम आयोनाइजेशन मेथड्स पढ़ रहे हैं और आयोनाइजेशन मेथड्स में भी हम एवेपोरेटिव मेथड्स पढ़ रहे हैं। एवेपोरेटिव मेथड्स या एवेपोरेटिव टेक्निक्स में से हमने इलेक्ट्रो स्प्रे आयोनाइजेशन और थर्मो स्प्रे आयोनाइजेशन को डिस्कस कर लिया था। आज हम डिस्कस करेंगे Atmospheric Pressure Chemical Ionization, जिसको हम APCI से लिखते हैं। एटमॉस्फेरिक प्रेशर इसके नाम से पता चल जाता है कि इसमें हम Chemical Ionization करेंगे, लेकिन एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे जो कि 1 ATM है। तो ये Chemical Ionization ही है जिसको हम 1 ATM pressure पे कैरी करेंगे। जो Chemical Ionization हमने पहले पढ़ी है, जिसमें हमने कैरियर गैस को आयोनाइज करवाया था, उसमें हम अंडर वैक्यूम इलेक्ट्रॉन की बम्बार्डमेंट करते हैं, लेकिन इसमें हम एट 1 ATM pressure electron की जो है वो बम्बार्डमेंट करेंगे। हम बीटा एमीटर ये यूज करेंगे, वन, 1 ATM pressure, वहां पर जो एयर का प्रेशर उस चैम्बर में होगा that will be 1 ATM। जबकि Chemical Ionization में हम ये अंडर वैक्यूम इलेक्ट्रॉन की बम्बार्डमेंट करते थे कैरियर गैस पर। यहाँ पर भी कैरियर गैस है और कैरियर गैस से हम आयोनाइज करवा रहे थे। Chemical Ionization में भी कैरियर गैस थी, जब हमने Chemical Ionization पढ़ी थी। यहाँ पर भी APCI यानी APCI में भी हम कैरियर गैस को यूज करेंगे, जो कि इसको ना सिर्फ कैरी करके लेके जाएगी लैंप तक, बल्कि इसका स्प्रे भी, इसको नेबुलाइज भी करेगी, फाइन ड्रॉपलेट्स भी बनाएगी, एरोसोल्स भी बनाएगी कैरियर गैस। बाकी टेक्निक्स की तरह ये भी Soft ionization technique है। इसका मतलब है इसमें फ्रेगमेंटेशन का कोई चांस नहीं है, या तो बहुत कम फ्रेगमेंटेशन होगी या होगी ही नहीं बिल्कुल फ्रेगमेंटेशन, और हमारे पास सिर्फ कंपाउंड का मॉलिक्यूलर वेट आएगा। तो ये कंपाउंड का मॉलिक्यूलर वेट निकालने के लिए यूज करते हैं इस टेक्निक को, Soft ionization technique को। ये Evaporative technique ही है जो कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर जो है हम कैरी आउट करते हैं। इसमें हम मॉलिक्यूल, आ, ये जो Soft ionization APCI है, ये एक्चुअली कॉम्बिनेशन है Chemical Ionization का और इलेक्ट्रॉन स्प्रे आयोनाइजेशन का, यानी हम सॉरी इलेक्ट्रो स्प्रे आयोनाइजेशन का, क्योंकि हम इलेक्ट्रिक फील्ड यूज करते हैं।
अब कॉम्बिनेशन इसमें हम स्प्रे तो प्रोड्यूस करेंगे यहाँ पर, जो कि नेबुलाइज करेंगे हम नाइट्रोजन से, कैरियर गैस से, तो फाइन ड्रॉपलेट्स बनेंगे, एरोसोल बनेंगे, स्प्रे बनेगा, फाइन ड्रॉपलेट्स आएंगे, बिल्कुल जैसे इलेक्ट्रो स्प्रे आयोनाइजेशन में आए थे। लेकिन हम जो आयोनाइजेशन करेंगे वो Chemical Ionization की तरह की होगी, वो इलेक्ट्रिक फील्ड से है, जैसा कि हमने इलेक्ट्रो स्प्रे आयोनाइजेशन में हाई इलेक्ट्रिक फील्ड दे के आयोनाइजेशन करवाई थी, वैसे आयोनाइजेशन नहीं होगी, स्प्रे जरूर यहाँ पर बनेगा। तो ये दोनों टेक्निक्स का कॉम्बिनेशन है थोड़ी सी डेविएशन के साथ। इसमें हम मॉलिक्यूल स्टडी करते हैं जिनका मॉलिक्यूलर मास 1500 डाल्टन से कम होता है, यानी हम स्टीरॉयड स्टडी कर सकते हैं, ड्रग्स स्टडी कर सकते हैं। इसमें हम मैक्रो मॉलिक्यूल स्टडी नहीं कर सकते, जैसे प्रोटीन्स वगैरह हैं, डीएनए है, क्योंकि यहाँ पर मल्टीपल चार्ज्ड आयन नहीं बन सकते। मल्टीपल चार्ज्ड आयन यहाँ पर सिर्फ सिंगल चार्ज्ड आयन्स बनेंगे। इसका मतलब है हम जो हमारे पास मैक्रो मॉलिक्यूल, बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल होते हैं, उनको यहाँ पर स्टडी नहीं करेंगे। जैसे हमने थर्मो स्प्रे आयोनाइजेशन और इलेक्ट्रो स्प्रे आयोनाइजेशन में उनको कपल कर लिया था क्रोमेटोग्राफिक टेक्निक्स के साथ, तो हम इसको भी एचपीएलसी के साथ यानी लिक्विड क्रोमेटोग्राफी के साथ कपल कर सकते हैं। किस तरह के सब्सटेंसेस होने चाहिए जिनका molecular mass less than 1500 dalton है, पोलर थर्मली स्टेबल या less polar thermally stable substances को हम यहाँ पर यूज कर सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं। अब इसमें किस तरह का अपरेटस यूज होगा? सबसे पहले तो APCI में हमें हमारे इसको कपल करना है लिक्विड क्रोमेटोग्राफी के साथ, और वहां से ही हमारे पास जो एनालाइट है वो आएगा विथ मोबाइल फेज। तो इसमें जैसे हमने कैपिलरी यूज की थी, फाइन स्प्रे प्रोड्यूस किया था थर्मो स्प्रे और इलेक्ट्रो स्प्रे में, तो इसमें भी हम कैपिलरी यूज करेंगे ताकि यहाँ पर spray fine droplets aerosols produce किए जा सके। और यहाँ पर जो हमारे पास एनालाइट आएगा, जो एलुएंट आएगा प्लस एलुएट यानी एनालाइट सैंपल आएगा, वो आएगा इस कॉलम में से। ये कॉलम आ रहा है एचपीएलसी से या लिक्विड क्रोमेटोग्राफी से। इस कॉलम में मोबाइल फेज भी है और एनालाइट भी है। यहाँ से एलुएंट, ये जो बाहर आया है सॉल्वेंट एलुएंट, इसमें एलुएट भी मौजूद है, यानी इसमें एनालाइट भी मौजूद है। इस एनालाइट को यहाँ पर हम नाइट्रोजन से नेबुलाइज करवाते हैं, लेकिन इससे पहले हम इसको हीटिंग कॉयल से हीट कर लेते हैं। हीटिंग कॉयल इस मोबाइल फेज को यानी एनालाइट प्लस सॉल्वेंट दोनों को यहाँ पर हीट करते हैं, उनका टेम्परेचर हाई करते हैं, जैसा कि यहाँ पर हीटिंग कॉयल का टेम्परेचर 350 से 500 तक होता है, 350 टू 500 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर यहाँ पर होता है ड्यू टू हीटिंग कॉइल्स। अब यहाँ से नाइट्रोजन गैस कैरी की, की जाती है जो कि यहाँ पर फाइन ड्रॉपलेट्स बनाती है, यानी इसको नेबुलाइज करते हैं हम नाइट्रोजन के साथ फाइन स्प्रे प्रोड्यूस करने के लिए, ड्रॉपलेट्स फाइन ड्रॉपलेट्स प्रोड्यूस करने के लिए यहाँ पर हम नाइट्रोजन को यूज करते हैं। अब ये नाइट्रोजन, यहाँ से हम नाइट्रोजन कैरी करते हैं ताकि इसको नेक्स्ट corona discharge lamp तक कैरी करवाया जाए। यानी ये nitrogen as a carrier gas है, ये इस सारे ड्रॉपलेट्स को, फाइन ड्रॉपलेट्स को नेक्स्ट चैम्बर में ले जाएगी जहां पर पड़ा हुआ है corona discharge lamp. Actually corona discharge lamp जो है ये लैंप बीटा मीटर है, इलेक्ट्रॉन देता है, बीटा पार्टिकल देता है इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज से। तो ये corona discharge lamp है, इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज से यहाँ पर बीटा पार्टिकल प्रोड्यूस होंगे। कैरियर गैस जब इनको यहाँ लेके आएगी, ये कैरियर गैस कैरी करेगी यहाँ पर इनको, तो कैरियर गैस भी आयोनाइज हो जाएगी। और फिर कैरियर कैरियर गैस जो इसमें सॉल्वेंट होगा उसको आयोनाइज करवाएगी और सॉल्वेंट फिर जाकर आगे आयोनाइज करवाएगा हमारे एनालाइट को। यानी यहाँ पर ये हमारे पास जो मोबाइल फेज आ रहा है, यहाँ पर मोबाइल फेज में एनालाइट भी है, मोबाइल फेज प्लस एनालाइट, यानी इसमें सॉल्वेंट प्लस एनालाइट है। तो ये जो ड्रॉपलेट्स बने हैं ये भी सॉल्वेंट प्लस एनालाइट के हैं, ये ड्रॉपलेट्स भी सॉल्वेंट प्लस एनालाइट के हैं। यहाँ से नाइट्रोजन गैस भी है, यानी यहाँ तीन चीजें होगी, नाइट्रोजन गैस भी होगी, हमारा एनालाइट भी हो गया, सॉल्वेंट भी हो गया। ये बीटा मीटर है, ये इलेक्ट्रॉन देता है इसको, तो यहाँ पर आइंस बन जाते हैं जिनको हम Mass Spectrometer में भेज देते हैं। अब आइन बनेंगे कैसे? आइन, ये जो कैरियर गैस है, ये जो नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन पर जब beta emitter corona discharge lamp से यहाँ पर इलेक्ट्रॉन फॉल करेंगे तो नाइट्रोजन आयोनाइज हो जाएगी, नाइट्रोजन आइन बन जाएंगे। और फिर nitrogen ion further nitrogen molecule से मिलके N two four plus ion बना देता है। हाईली अनस्टेबल स्पीशी है ये, जो एन टू फोर प्लस है, ये सारा कुछ कैरियर गैस के साथ हुआ, ये कैरियर गैस है, ये दोनों स्टेप। अब नेक्स्ट स्टेप में जो कैरियर गैस है, ये जो यहाँ पर सॉल्वेंट है, उस सॉल्वेंट को आयोनाइज करवाएगी, उस सॉल्वेंट के मॉलिक्यूलर आयन बनाएगी, जैसा कि नाइट्रोजन ये N four plus plus water जो कि सॉल्वेंट है, फर्ज करें वाटर सॉल्वेंट है, तो ये देखें उसने वाटर का आयन बना दिया, मॉलिक्यूलर आयन वाटर का बन गया, नाइट्रोजन गैस निकल गई।
ये जो वाटर का मॉलिक्यूल मॉलिक्यूलर आयन बना है ये दूसरे वाटर मॉलिक्यूल से मिलेगा, तो यहाँ पर एसिड बेस रिएक्शन होगा, एक प्रोटॉन देगा दूसरा लेगा, तो ये हमारे पास हाइड्रेटेड वाटर बन गया, हाइड्रोनियम आयन बन गया। ये हाइड्रोनियम आयन हमारे एनालाइट के साथ मिलेगा और उसको प्रोटोनेट कर देगा। इसका मतलब है इसमें Quasi molecular ion peaks बनेगी। इसके बरक्स यहाँ पर हाइड्रोजन एब्स्ट्रैक्शन भी हो सकती है, यानी M माइनस एच पीक्स भी बन सकती हैं। तो यहाँ एक तो कैरियर गैस है, एक हमारा एनालाइट है, दूसरा मोबाइल फेस है। पहले कैरियर गैस आयोनाइज होगी, कैरियर गैस जो है ये मोबाइल को, जो सॉल्वेंट है, मोबाइल फेज है, सॉल्वेंट को आयोनाइज करेगी और सॉल्वेंट हमारे जो सैंपल है, जो हमारा एनालाइट है, उसको जाकर आयोनाइज करवा देगा। और ये जो मॉलिक्यूलर आयन पीक है, M plus H protonated analyte है, इसको हम एक्सेलरेटेड प्लेट्स में, एक्सेलरेटेड रीजन में भेज देंगे मास स्पेक्ट्रोमीटर के, जो फर्दर फिर इसको डिफ्लेक्टर रीजन, फर्दर ये डिफ्लेक्टर में चले जाएगा और फिर उसके बाद डिटेक्टर, एम्पलीफायर और रिकॉर्डर है। तो ये टेक्निक दो टेक्निक्स का कॉम्बिनेशन है, यानी एक तो इसमें फाइन स्प्रे भी बन रहा है, फाइन स्प्रे बन गया तो ये इलेक्ट्रो स्प्रे जैसी टेक्निक है। अब जो फाइन स्प्रे बन गया उसके बाद इसकी जो आयोनाइजेशन करवाते हैं हम इलेक्ट्रिक फील्ड से नहीं करवाते, हम करवाते हैं corona discharge lamp से। तो इसका मतलब है ये Chemical Ionization और ESI इन दोनों का कॉम्बिनेशन है। ये था डियर स्टूडेंट्स हमारा आज का lecture. Thank you very much.